कि आज कुछ खास के मंच पर कुछ खास लेकर आया हूँ आज कुछ खास के मंच पर कुछ खास लेकर आया हूँ तूटे हुए आशिकों की अर्दास लेकर आया हूँ तो मैं शुरुबात करता हूँ आज जो मेरा content है वो break up के ऊपर है after break up है ना तो मैं शुरुवात करता हूँ कि जब दिल एक हो जाते हैं तो ये जिसमे एक क्यों नहीं जब दिल एक हो जाते हैं तो ये जिसमे एक क्यों नहीं जब इनसान एक जैसा है तो ये एक जैसी बनावट है जब दिल एक हो जाते हैं तो ये जिस्म एक क्यूं नहीं जब इनसान एक जैसा है एक जैसी बनावट है तो ये मजहभ ये खुदा एक क्यूं नहीं ये मज़ब ये खुदा ये भगवान एक क्यूं नहीं जब एक जैसे दिल मिल जाते हैं तो ये जात पात ये भेद भाव एक क्यूं नहीं और क्यूं ये हजारों आशिक बनाए रखे हैं तुमने क्यूं ये हजारों आशिक बनाए रखे हैं तुमने तुम तो कहते थे महबत होती है तुम्हें फिर तुम्हारा आशिक एक क्यूं नहीं बहुत शुक्रिया अगली है कि भाई देखो भोली शकल पर तो हर को इफिसल जाता है एक भोली शकल वाली लड़की इस खाब के दिल को प्यार में कुछ ऐसे बहला कर एक सजा दे बैठी कि एक भोली शकल वाली लड़की इस खाब के दिल को प्यार में बहला कर एक सजा दे बैठी महबत तो की थी इस खाबने भी उससे बेकदर पर वो कमबक्त कहीं और दिल लगा बैठी कि महबद तो की थी इस खाब ने भी उससे बेकदर पर वो कमबक्त कहीं और दिल लगा बैटी और सुना है कई लोगों को आजमा चुकी है वो इश्क के नाम पर सुना है कई लोगों को आजमा चुकी है वो इश्क के नाम बैट कमबक्त वो तारे गिंते गिंते चांद गवावेटी बहुत शुक्रिया अब ऐसा होता है ना कि कभी-कभी कुछ चीजे रियलाइज हो जाती है तो परसन लोट के आता है है ना बट भाई जिसको धोका मिला हुआ होता है वो हमेशा उसे नेगलेट करता है कभी अपने पास लाना नहीं चाहता तो उसके उपर है कि साथ तो छोड़ दिया है तुमने मेरा साथ तो छोड़ दिया है तुमने मेरा अब किस हक से अपना कहने आयो कि साथ तो छोड़ दिया है तुमने मेरा अब किस हक से अपना कहने आयो क्यूं मेरा हाथ थामना है तो मैं फिर से, वो गालिब, वो रांजा उन्हे भी मुह्भत में आजमा कर आये हो, लगता है जमाने ने ठुकरा दिया है तो मैं, इसलिए एक बार फिर से मुझे धोका दिने आये हो, इसलिए एक बार फेर से मुझे दोखा देने आयो और अब तो इस खाब ने महुपत करनी छोड़ दी है कि अब तो इस खाब ने महुपत करनी छोड़ दी है तो भला इस खाब से क्या लेने आयो बहुत शुक्रिया को सवाल होते हैं ब्रेक अप के बाद जो परसन पूछना चाहता है कि क्यूं सनी भाई का special है कि क्या ठीक है सुनो जब मैं रूट जाओंगा तब मुझे मनाओगी क्या कि सुनो जब मैं रूट जाओंगा तब मुझे मनाओगी क्या जब मैं उदास होकर बैटा रहूंगा कहीं अकेले में मुझे आकर हसाओगी क्या कि सुनो जब मैं रूट जाओंगा तो मुझे आकर मनाओगी क्या जब मैं उदास होकर बैठा रहूंगा कहीं कोने में मुझे आकर हसाओगी क्या चलो मान लिया महपत नहीं है पर सची दोस्ती निभाओगी क्या कि चलो मान लिया मोहबत नहीं है पर सची दोस्ती निभाओगी क्या जब गलतियां करूँगा तो मेरी गलतियां बताने की जगए मुझे अपनाओगी क्या कि जब गलतियां करूँगा तो मेरी गलतियां बताने की जगए मुझे अपनाओगी क्या जब कहीं खो जाओंगा अकेला हो जाओंगा तो मुझे याद करोगी क्या हाँ थोड़ा पागल सा हूँ दूर जाने की बोल देता हूँ तुम भी नाराज होने की जगे मुझे समझाओगी क्या कि हाँ थोड़ा पागल हूँ दूर जाने की बोल देता हूँ तुम भी नाराज होने की जगे मुझे समझाओगी क्या हाँ हूँ थोड़ा पागल पर हाँ इस पागल को अपना बनाओगी क्या कि हाँ हूँ थोड़ा पागल पर इस पागल को अपना बनाओगी क्या बहुत शुक्रिया अगला है कि महसूस जो अंदर से होता है, परसन करता है तो उस पर लिखाया मैंने कि कितना महसूस करता हूँ तुझे मैं खुद मैं कि तुझे कितना महसूस करता हूँ मैं खुद मैं मेरा रोम रोम बस तेरा नाम लेकर तडपता है कितना महसूस करता हूँ तुझे खुद में मेरा रोम रोम बस तेरा नाम लेकर तड़कता है और अब तो जमाने ने भी कह दिया है बदले बदले लगते हो तुम अब तो जमाने ने भी कह दिया है बदले बदले लगते हो तुम कमबक्त उन्हें कौन बताए दिल तो मेरा है पर नाम तेरा लेके दड़कता है बहुत शुक्रिया इंसान बेबस हो जाता है मजबूर हो जाता है तो उस पर लिखाय मैंने कि आज मजबूरी ने भी मुझे मजबूर कर दिया आज मजबूरी ने भी तुम महबत ने भी खुझ से दूर कर दिया और तुससे बिछणने के बाद ऐ मेरे हमसफर तुससे बिछणने के बाद ऐ मेरे हमसफर तेरी बेवफाई ने मुझे सारे शहर में मशूर कर दिया तेरी बेवफाई ने मुझे सारे शहर में मशूर कर दिया तेरी बेवफाई ने